किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान चैनल में। किसान साथियों ने जो पुराना व्हाट्सएप ग्रुप था उसे दोबारा से रिवाइव किया है और उसमें जो मैंने सदस्यता है उसमें बहुत कड़े नियम बनाए हैं। मुझे खुशी है कि उसे काफ़ी किसान उसमें सदस्यता ले रहे हैं। उसमें कुछ चुनिंदा लोगों को ही सदस्यता मिलती है और इसकी फ़ीस है पाँच सौ रुपये प्रति वार्षिक। मुझे एक मेरे सदस्य ने चैलेंज किया था कि त्यागी जी अगर आप फीस रखोगे तो दस भी आदमी नहीं आएंगे, लेकिन मुझे लगता है कि ये आंकड़ा सौ से कम नहीं रुकेगा जाकर। किसान साथियों, 2018 जून में जब मैंने ये बागवानी शुरू की थी तो मैंने भी अति सघन बागवानी लगाई थी और कहीं ना कहीं मेरा कॉन्फिडेंस भी हिल गया था और मैंने देखा कि कई किसानों ने इसको उखाड़ दिया था। किसान साथियों, मैं आपको एक ऐसे किसान से मिलवाने जा रहा हूं कि जो उनकी कार्यशैली देखकर मैं दंग रह गया। उनका नाम है बलराम पाटीदार। वो उज्जैन के रहने वाले हैं और डेढ़ एकड़ में उन्होंने अति सघन बागवानी की हुई है। मेरा सघन बागवानी में अभी तक का जो भी अनुभव रहा था उसमें मुझे इसमें बहुत कार्य नज़र आ रहा था और उतनी आमदनी नहीं थी। लेकिन जब मैंने बलराम जी का बात सुनी, मैंने उनसे बहुत सूचना मांगी और मुझे इतनी खुशी हुई कि उन्होंने सब सूचनाएं मुझे उपलब्ध कराई। मैंने उनसे निवेदन किया कि आप अपनी वीडियो और कुछ फोटो भी भेजें। किसान साथियों, आज मैं ये आपसे साझा कर रहा हूँ और मेरा ये भ्रम टूट गया कि सघन बागवानी में फ़ायदा नहीं है। थोड़ी मेहनत है लेकिन फ़ायदा है, और क्या फ़ायदा है और कैसी मेहनत है ये मैं आज आपसे बताने जा रहा हूँ। किसान साथियों, बलराम पाटीदार जी उज्जैन के रहने वाले हैं और डेढ़ एकड़ में इनका बाग है। ये इस बाग इस बाग की स्थापना इन्होंने 2016 जून में की थी। इन्होंने डेढ़ एकड़ में दो बाई एक मीटर, जिसे मीडो बागवानी भी कहते हैं, यानी अति सघन बागवानी में आता है, इस पर इन्होंने सात हजार पेड़ लगाए थे एल फोर्टी नाइन अमरूद के। यहाँ ये बात बहुत नोट करने के है कि इन्होंने एल फोर्टी नाइन अमरूद लगाया था। किसान साथियों, मैं इस अमरूद को इतना पसंद करता हूँ कि जो भी बागवानी करते हैं उन्हें एल फोर्टी नाइन अवश्य लगाना चाहिए, क्योंकि इसे अमरूदों का सरदार कहते हैं, इसका नाम है सरदार। उन्होंने इसमें सात हजार पेड़ लगाए दो बाई एक मीटर से। इतना सुनते ही आपको बड़ा अचंभा होने लगा होगा कि क्या होगा। इस बाग में इन्होंने एक साल बाद, मैंने इनसे पूछा कि आपने एक साल बाद क्या कोई फसल ली, तो इन्होंने कहा हाँ त्यागी जी, मैंने साठ हजार रुपये के अमरूद बेचे थे इसमें से।
फिर मैंने हिम्मत करके पूछा कि पाटीदार जी, क्या आपने दूसरे साल यानी 2018 में भी ली? इन्होंने कहा हाँ त्यागी जी, सर्दियों की फसल ली थी, वो मेरी फसल थी 1,70,000 की। फिर मैंने पूछा कि क्या आपने 2019 की फसल का मुझे और बताइए, तो इन्होंने मुझे बताया कि 2019 की फसल 2,70,000 की हुई 1.5 एकड़ में। मैंने इनसे आमद खर्चे का हिसाब नहीं पूछा, क्योंकि मेरी बहुत इच्छा हो रही है जब भी मुझे समय मिलेगा मैं इनके फार्म पर एक दिन अवश्य जाऊंगा और कोशिश करूंगा एक रात भी रुकूं, और तब मैं इनसे पूरी इकोनॉमिक्स पूछूंगा इससे, और कितना खर्चा हुआ, क्या खर्चा करते हैं, और वो सब आपके सामने प्रस्तुत। किसान साथियों, ये आप देखिए कि इसमें जो अभी तक मुझे सबसे बड़ी समस्या आई, हो सकता है 1-2 साल बाद इनके सामने भी आए। सबसे बड़ी मीडो बागवानी में समस्या आती है या हाई डेंसिटी में आते हैं कटिंग की। जब पहले 2 साल आप छत्रक बना लेते हैं पेड़ का, तब तक कोई प्रॉब्लम नहीं आती, और अगले 2-3 साल तक इसमें ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी। प्रॉब्लम शुरू होगी 5 या छः, छः साल के बाद में। चूँकि सघन बागवानी में आपको पौधे की हाइट 2.5 मीटर से ऊपर नहीं जाने देनी होती है, लेकिन अगर इसी प्रकार आप टहनियाँ छोड़ते रहेंगे, यानी कि उनको जो भी प्रपत्र हमने पढ़े हैं, जो अब तक मैंने बताया है आपको, अगर उसमें आप उसको 1 से 1.5 फीट तक हर बार छोड़ते रहें तो पौधा बढ़ता चला जाएगा। किसान साथियों, जब मैं प्रपत्र पढ़ रहा था इसमें, तो मुझे, मेरे पास बहुत हैं सघन बागवानी पे, और मैं एक दो मैंने साइंटिस्ट भी शॉर्ट लिस्ट किए हैं, मैं उनसे बात करूंगा। उसमें बताया है कि सघन बागवानी में दो तरह से आप अधिकतम फसल ले सकते हैं। पहला है कि जो आप जब कटिंग करते हैं तो जो आपकी टहनियाँ होती हैं उनमें आप लगभग 60% तक प्रून करिए, इसमें हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है और 4 साल कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। दूसरी बताते हैं कि ये भी देखा गया है कि अगर आप साल में 3 बार कटिंग करते हैं तो भी आपका प्रोडक्शन अच्छा। लेकिन किसान साथियों, अभी आप एंजॉय करिए बलराम पाटीदार जी की वीडियो जो उन्होंने मुझे भेजी है। मैं ये दंग रह गया इनकी, जब मैंने कटिंग का इनका ढंग देखा तो मैं ये दंग रह गया कि क्या इस औजार का भी कटिंग में इस्तेमाल हो सकता है। ये मशीन जो ये यूज कर रहे हैं ये मेरे पास भी है, लेकिन मैंने ये कोई तार या सरिया इन्हें काटने के लिए मैंने मंगाई है ये मशीन। लेकिन मैं दंग रह गया कितनी तेज़ी से ये इसका जो आदमी है, आप देखिए कितनी तेज़ी से ये कटिंग कर रहा है, और इससे ये 400 पेड़ रोज़ कटिंग करते हैं। 400 पेड़ की रोज़ कटिंग होती है और उस पर स्प्रे भी करते हैं, जो कि सीओसी का स्प्रे होगा, मैंने पूछा नहीं है।
किसान साथियों, हमारे ग्रुप के मेंबर हैं, मैं बहुत आभारी हूं इनका कि इनसे हमें भी कुछ सीखने को मिला। और मेरा जो मेन उद्देश्य इसमें ग्रुप बनाने का था वो ये था कि आप केवल मुझे ही न सुने, आप अपना एक्सपीरियंस भी हमारे साथ साझा करें। ज्ञान बांटने से हमेशा बढ़ता है। किसान साथियों, अब हमारे ग्रुप में आठ सदस्य हैं और धीरे धीरे इसकी रोज़ संख्या बढ़ रही है। अगर आप चाहते हैं तो आप हमें ये लिख सकते हैं कि आप इस ग्रुप का पहले ये बताएंगे कि आप इस ग्रुप का मेंबरशिप क्यों लेना चाहते हैं, इसके सदस्य क्यों बनना चाहते हैं। अगर हम संतुष्ट होंगे आपको अवश्य मेंबर बनाएंगे, लेकिन आपको फीस देनी होगी इसकी। कुछ सदस्यों ने मुझे ये भी कहा है कि त्यागी जी आपने इसकी फ़ीस कम रखी है, आप इस फीस को एक हज़ार रुपये करिए। मैंने कहा चलो अभी दो तीन महीने देखते हैं, उसके बाद सोचेंगे। किसान साथियों, जो हमारी सर्दियों की फसल है उसकी कटिंग शुरू हो चुकी, चूँकि अभी बारिश हुई है पीछे। सर्दियों की कटिंग का सही समय 25 अप्रैल से शुरू हो जाता है, 15 मई तक हमें करनी पड़ती है। मुझे भी कल से परमिशन मिल गई, तीन दिन मैं अपने फार्म पर हूँगा, मैं अपने अमरूद की कटिंग करूँगा और जो कटिंग करूँगा उसकी एक वीडियो अवश्य साझा करूँगा। तो मेरा इरादा है कि मैं इन तीन दिन में कटिंग कर कर उसके ऊपर थोड़ा स्प्रे लगवाऊँगा और उसके बाद मैं आ जाऊँगा। किसान साथियों, बलराम पाटीदार जी की तरह अगर आप भी कोई ऐसा काम कर रहे हैं तो हमसे अवश्य साझा करिए, हमें बहुत खुशी होगी, इससे बहुत किसानों का फ़ायदा होगा। चलिए विदा लेता हूँ, धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए, सामाजिक दूरी का पालन करिए।
यो ट्रैक्टर खड़ा होगा नोजली वाला।